Welcome back friends, आप सबका बहुत बहुत स्वागत है मेरे YouTube channel healing pearls 777 में। आइए देख लेते हैं आज के दिन के लिए आपके स्पिरिट गाइड आपको क्या मैसेज देना चाहते हैं, लाइफ के किस एरिया में वो आपको गाइड करना चाहते हैं। उससे पहले यदि आप मेरे चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। यदि आप मेरे वीडियोस देखते हैं और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तब तो कर ही लीजिए। और अगर आप मुझसे पर्सनल रीडिंग करवाना चाहते हैं तो उसके लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे रखा है, आप उस फॉर्म को भर सकते हैं। आपसे आपकी ईमेल पर कॉन्टैक्ट कर लिया जाएगा, यानी कि जो भी जवाब आएगा वो आएगा आपकी ईमेल के ऊपर, तो उसे ज़रूर चेक कर लीजिएगा। और आप चाहें तो मुझे इंस्टाग्राम पर भी रीडिंग के लिए डायरेक्ट मैसेज कर सकते हैं, इंस्टाग्राम का लिंक भी है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। तो आपसे बस यही रिक्वेस्ट है कि वीडियो को पूरी तरह से देखिएगा, पूरा देखिएगा, ताकि कोई चीज़ स्किप ना हो। स्किप होगी, आप जल्दबाजी करेंगे तो आप कोई ना कोई पॉइंट मिस ही कर जाएंगे और उसे समझने में आपसे कुछ ना कुछ भूल हो जाएगी। तो वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। उससे पहले जो लोग नए जुड़े हैं उनके लिए मैसेज है कि इस वीडियो में होते हैं कुछ चैनल मैसेज और कुछ होते हैं कार्ड के वाले मैसेज। तो आपके साथ जो चीज़ रेजोनेट करे वो आप ले लीजिएगा। मैं हमेशा वीडियो को शुरू करने से पहले एक प्रेयर करती हूँ कि जिन लोग, जो लोग भी इस वीडियो तक पहुँचे, क्योंकि आपके स्पिरिट गाइड को, आपकी डिवाइन टीम को तो पता ही है कि आप वीडियो देखेंगे, अगर आप देख रहे हैं तो वो जानते ही हैं। तो बिल्कुल कि जो लोग भी यहाँ तक पहुँचे उनके लिए जो भी मैसेज उनके साथ रेजोनेट करे वो मुझे दे दिया जाए। यही मेरी रिक्वेस्ट रहती है, यही मेरी प्रेयर रहती है। तो जो भी मैसेजेस आते हैं वो मैं दे देती हूँ। तो आज के लिए जो पहला मैसेज है वो आप में से कुछ लोग ऐसे हो सकते हैं, देखिए जिनके साथ रेजोनेट करे वो ले लीजिएगा, जो चीज़ें रेजोनेट नहीं करती हैं वो आपके लिए नहीं होंगी, छोड़ दीजिएगा। और अगर आपको लगता है कि इसमें आपके लिए कुछ भी नहीं है तो ये रीडिंग timeless reading है, तो आप वीडियो में प्लेलिस्ट में और भी बहुत सारे वीडियो हैं, स्पिरिट गाइड के नाम से बना हुआ है, Spirit Guide Messages के नाम से बना हुआ है, प्लेलिस्ट के प्लेलिस्ट बनी हुई है, आप बिल्कुल उसको देखिएगा। timeless reading है तो आप जब भी कोई रीडिंग देखेंगे इस तरह की, मेरे चैनल पे अधिकतर timeless reading होती हैं, तो अगर आप कोई भी रीडिंग देख रहे हैं तो कहीं ना कहीं वो आपकी हेल्प करेगी ही। तो इसमें ना मिले तो ज़रूर किसी और वीडियो में ट्राई कीजिएगा। तो आप में से जिन लोगों से रेजोनेट कर ले लीजिएगा। पहला मैसेज जो आया था वो वो ना कुछ इस तरह का था कि आप में से हो सकता है कुछ लोगों के मन में ना कभी-कभी ऐसा भाव आ जाता होगा कि ना आपकी ज़रूरत नहीं है, कि लोगों को आपकी ज़रूरत नहीं है, किसी को आपकी ज़रूरत नहीं है, किसी को आपसे कोई मतलब नहीं है। अगर अगर आपके मन में कहीं ऐसा ख्याल आता है तो आपके स्पिरिट गाइड आपको ये बोलना चाहते हैं कि आपकी बहुत ज़रूरत है, यानी कि जो भी चीज़ें चल रही हैं लाइफ में या जो भी कुछ ये यूनिवर्स है इसमें जो आपका पार्ट है वो सिर्फ आप ही प्ले कर सकते हैं। ये बात मैंने बहुत पहले भी बताई थी, इसलिए आपकी ज़रूरत है। ऐसा नहीं है कि कहानियाँ वैसी होती, अगर आप इस दुनिया में नहीं होते तो कहानियाँ कुछ अलग होती। तो इसलिए आपका इस दुनिया में इन कहानियों को चलने के लिए आपके किरदार का होना बहुत ज़रूरी था। इसलिए कभी ये नहीं सोचिए कि इस दुनिया में, इस पूरे यूनिवर्स में आपकी कोई ज़रूरत नहीं थी। आपका पार्ट प्ले करने के लिए आपकी ही ज़रूरत थी। आपके लोगों को, आपके सोल ग्रुप के लोगों को, आपके फैमिली मेम्बर्स को, यानी कि आपकी डिवाइन टीम को भी कहीं ना कहीं जो कि आ, आप लोगों को गाइड करते हैं, जो कि आप लोगों को मोटिवेट करते हैं, जो आप लोगों को इंस्पिरेशन आपकी बना के रखते हैं, कहीं ना कहीं उनको भी नीड थी ऐसे लोगों की जिनको वो गाइड कर सके। तो बिल्कुल आपकी ज़रूरत थी और है। कभी भी अपने लिए ऐसा नहीं सोचिएगा कि आपकी ज़रूरत नहीं है या फिर आपकी कभी भी कोई ज़रूरत नहीं थी। तो बिल्कुल देखिएगा इस तरह की चीज़ को कि किन के साथ रेजोनेट करता है। और आ, आप में से जिनके साथ रेजोनेट हो ले लीजिएगा। बहुत अजीब सा मैसेज था, लेकिन आप में से हो सकता है किसी के जो फादर हैं ना वो गवर्नमेंट जॉब करते हों, तो बिल्कुल करते रहे हों, तो उसमें कुछ आ, कुछ ऐसा रहा हो सकता है कि ना आ, आप या तो आपको उस जॉब के लिए कहा गया हो करने के लिए कि आप इस तरह की जॉब कीजिए, या फिर ना वो जॉब आपको मिलनी चाहिए थी वो आपको नहीं मिली। कुछ ना कुछ इस तरह का मैसेज था कि आपके फादर ना किसी के फादर, आप में से किसी के फादर गवर्नमेंट जॉब करते थे और इस वजह से ना आपके घर के अंदर थोड़ा सा फाइनेंशियल प्रॉब्लम है। तो जो कुछ भी अगर इस तरह की चीज़ आपके साथ में हो रही है, आने वाले टाइम में अगर जिनके साथ रेजोनेट करता हो ले लीजिएगा। आने वाला जो भी समय होगा, आने वाली जो भी हालात होंगे, उनमें चीज़ें ठीक होने वाली हैं। आपके लिए जो मैसेज है सबके लिए है वैसे तो ये मैसेज, स्टे पॉजिटिव यानी कि पॉजिटिव रहिए। और स्पेसिफिकली अगर आपके फादर गवर्नमेंट जॉब करते रहे हैं या करते थे या करते हैं, इस तरह की कोई चीज़ है, तो बिल्कुल आप अगर किसी लाइफ में किसी चीज़ को लेकर बहुत परेशान हैं या फिर अपनी लाइफ में आगे ग्रोथ नहीं कर पा रहे हैं, तो आपके लिए बहुत स्ट्रॉन्ग मैसेज है आपके स्पिरिट गाइड का। बहुत बहुत स्ट्रांगली ये मैसेज आया था कि आप ना पॉजिटिव रहिए, अपने थॉट पैटर्न को पॉजिटिव रखिए, जो कर्माज आप कर रहे हैं उनमें एक पॉजिटिविटी बनाए रखिए, जो एक्शन आपको लेने हैं बिल्कुल अपने काम को बढ़ाने के लिए, करने के लिए, आगे ग्रोथ करने के लिए, वो बिल्कुल आप लीजिए, ताकि आपकी लाइफ में जो भी चीज़ें चेंज होनी है वो होंगी टाइम पे ही, डिवाइन टाइमिंग पे ही होंगी। लेकिन तब तक आप पॉजिटिव रहिए, बिल्कुल भी निराश नहीं होइए और ना ही अपना हौसला खोइए कि आपके लिए चीज़ें नहीं बदलेंगी, आपके लिए चीज़ें बदलेंगी, उसमें जो समय लगता है वो ज़रूर लगेगा, लेकिन तब तक पॉजिटिव रहिए और जो एक्शंस आप ले सकते हैं बिल्कुल लीजिए। तो आइए देख लेते हैं कार्ड के मैसेजेस भी क्या आ रहे हैं और जिनके साथ मैसेज रेजोनेट करे। मेरी यही रिक्वेस्ट है कि हमेशा अपने स्पिरिट गाइड को कमेंट बॉक्स में थैंक यू जरूर बोला करिए, क्योंकि वो इतना तो डिजर्व करते ही हैं कि आपकी स्पिरिट गाइड, आपकी डिवाइन टीम, आपकी स्पिरिचुअल टीम आपके लिए बहुत कुछ करती है पर्दे के पीछे, उसका आपको अंदाज़ा भी नहीं है। थ्री ऑफ कप्स का कार्ड है तो सेलिब्रेशन की बात करता है ये कार्ड। जब भी ये कार्ड आता है ये बताता है कि आप चीज़ों को सेलिब्रेट करते हैं, आप उन चीज़ों को एंजॉय करते हैं, आप उन चीज़ों में ग्रोथ करते हैं। तो यहाँ पे देखिए जैसे कि एक पॉजिटिव होने का मैसेज था, तो अगेन यहाँ पे आपके स्पिरिट गाइड का यही मैसेज है कि लाइफ को सेलिब्रेट कीजिए। लाइफ कब है, कितनी है, किस तरह की है, ये आपको नहीं पता, ये हमको नहीं पता, ये किसी को नहीं पता, लेकिन जितनी भी आपकी लाइफ है, है ना, तो आपके स्पिरिट गाइड आपको ये एक मैसेज जो इसके थ्रू देना चाहते हैं कि लाइफ को सेलिब्रेट कीजिए, जीवन के हर हर ना पल को एंजॉय कीजिए। जो भी चीज़ आपको निराशा में डालती है वो आपके किसी काम की नहीं है, जो चीज़ आपको आशाएं देती हैं वही आपके काम की है। निराशा से सिर्फ आपको आशा की तरफ पलटना है, देखना है कि हाँ ये चीज़ हो गई, अब मुझे क्या करना है। इनकी हमेशा सॉल्यूशन पे फोकस करने की कोशिश कीजिए। अगर आप सिर्फ प्रॉब्लम से फोकस करते रहेंगे तो बार बार वही सामने आएंगे, अगर आप सॉल्यूशन पे फोकस करेंगे तो आपके सामने वही आएगा जो कि उस समस्या का हल निकालेगा। तो आपके स्पिरिट गाइड यहाँ पे आपको इस कार्ड के जरिए लाइफ को सेलिब्रेट करने के लिए कह रहे हैं, आपको बैलेंस बनाने के लिए कह रहे हैं और आपको ना कहीं ना कहीं एक एश्योरेंस दे रहे हैं कि हाँ चीज़ें बदलेंगी, चीज़ें चेंज होंगी और लाइफ में सब कुछ बहुत कुछ अच्छा होगा। नाइट ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड है तो बिल्कुल इस कार्ड के साथ ये मैसेज है आपके लिए कि जो भी आप कमिटमेंट करना चाहते हैं या आप करते हैं उनको आपको पूरी तरह से निभाना चाहिए। अगर आप चाहते हैं कि आप लाइफ में चीज़ों को सेलिब्रेट करें, आप चीज़ों लोग आपको अप्रिशिएट करें, तो आप अप्रिशिएट करना सीखिए। अगर आप चाहते हैं लोग आपको रिकॉग्नाइज़ करें तो लोगों के काम को रिकॉग्नाइज़ कीजिए, उसकी तारीफ़ कीजिए, उसमें एक एप्रिसिएशन दीजिए, आपके लिए कोई छोटा सा भी काम करता है तो उसको धन्यवाद दीजिए कि आपके लिए उसने किया, क्योंकि किसी के ऊपर कोई मजबूरी नहीं है करने की, या तो आपको उनसे काम पड़ता है या उनको आपसे काम पड़ता है, वो कैसे भी हो आपको आपका एक धन्यवाद तो बनता ही है। तो बिल्कुल आपके जो भी कमिटमेंट्स हैं उनको पूरा कीजिए। आप बिल्कुल देखिए कि आपको कौन सा काम किस तरह से करना है, कब करना है, किस तरीके से करना है। तो बिल्कुल अगर आप ये देख के चीज़ें करेंगे तो आप बहुत कुछ चीज़ें अचीव कर पाएंगे। हमेशा अपनी अपनी लाइफ में आप जो कुछ भी करना चाहते हैं, इन कार्ड्स के जरिए भी यही मैसेज है कि एक बैलेंस अप्रोच बहुत ज़्यादा नीडेड है। ये जब भी कार्ड आता है ये हमेशा बताता है कि इंसान बहुत ज़्यादा जोश में है, लेकिन साथ में ये कार्ड ये भी कहता है जोश में होश नहीं खोना। तो बिल्कुल देखिएगा कि आप अपना लाइफ में जो भी चीज़ें कर रहे हैं उसमें कहीं आप इतने जोशीले तो नहीं हो गए हैं कि आप बिल्कुल अपना होश खो बैठे हैं। कई बार क्या होता है ना, इंसान जब जब किसी को पॉजिटिव होने के लिए कहा जाता है वो इतना ज़्यादा पॉजिटिव हो जाता है कि उससे भी उसको ना डिप्रेशन हो जाता है। तो इसलिए ना बहुत ज़्यादा पॉजिटिव होने की भी ज़रूरत नहीं है। लाइफ में जो भी चीज़ें आपकी हो रही हैं उसमें एक बैलेंस अप्रोच करके चलिए। जहाँ खुश होना है वहाँ खुश होइए। निराशाएँ आती हैं, दुख आते हैं, उनको देखिए, समझिए और उनको जाने दीजिए। कोई भी समय नहीं रहता, ये समय भी निकल जाएगा। ये सोचकर ना सुख में ज़्यादा सुखी होइए ना दुख में ज़्यादा दुखी होइए, एक समान भाव रखेंगे तो बिल्कुल लास्ट में सबको देखिए अपने हर जन्म लेते लेते ना सबको समान भाव ही रखना होता है, यानी कि इस चीज़ को समझ लेना होता है कि दुख है तो ये भी चला जाएगा, सुख है तो ये भी चला जाएगा। जिस दिन सारे लोग ये बात समझ लेंगे उस दिन उन चीज़ों पे इतराना छोड़ देंगे, उस दिन उन चीज़ों पे ना घमंड करना छोड़ देंगे, क्योंकि ना इंसान रहता है ना वो भाव रहते हैं ना वो समय रहता है। तो जितनी जल्दी आप इन चीज़ों को समझ लेंगे उतना जल्दी अच्छा है आपके लिए। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि लाइफ को एंजॉय नहीं कीजिए, लाइफ को बिल्कुल एंजॉय कीजिए। कार्ड हैप्पी मेमोरीज़ की बात करता है। ये कार्ड बताता है कि अपनी चीज़ों को, अपनी लाइफ में जो भी चीज़ें हुई हैं पास्ट में, अगर आपकी वो हैप्पी मेमोरीज़ हैं तो बिल्कुल उनके साथ में आप जुड़े रहिए। अगर अगर आपको ऐसा लगता है कि सिर्फ आपको पास्ट में ही जीना है तो बिल्कुल आपको उनसे निकलने की कोशिश करनी चाहिए। आपको अपनी स्पेसिफिकली जो यहाँ एक मैसेज मैं ले ले पा रही हूँ ना कि आपको अपनी पास्ट की जो मिस्टेक्स हैं उनसे सीखने की कोशिश करनी चाहिए। आपके स्पिरिट गाइड यहाँ पे यही दे रहे हैं। हालांकि हैप्पी मेमोरीज़ का हैप्पी मेमोरीज़ का कार्ड है ये, लेकिन यहाँ पे जो आपके स्पिरिट गाइड आपको मैसेज दे रहे हैं कि अगर आपसे पास्ट में कोई मिस्टेक हुई भी है तो उनसे लर्न करने की कोशिश कीजिए, उनसे सीख लेने की, यानी कि कोई ना कोई लर्निंग लेसन है जो कि आपको सीख लेना चाहिए, जो कि आपको जान लेना चाहिए, जो कि आपको समझ लेना चाहिए। तो बिल्कुल देखिएगा आप में से किन लोगों के साथ ये मैसेज रेजोनेट करती हैं। और बिल्कुल अगर आप में से कुछ लोगों को ये लगता है कि कि चीज़ें ना बदलती नहीं हैं या चीज़ें पलटती नहीं हैं, तो देखिए मैं आपसे बिल्कुल ये कहूँगी ये वक्त है, ये वक्त ना पलट जाता है। मैंने मैंने ज़िंदगी में यही देखा है कि वक्त कभी एक जैसा नहीं रहता। तो इसलिए जो भी आपका गुस्सा है, आपकी नाराज़गी है, किसी से भी है, किन्हीं लोगों से है, किन्हीं हालातों से है, वो सारे हालात तो चले गए, वो सारी बातें तो हो गई, तो अब किससे क्या नाराज़गी और क्या गुस्सा है ना। मीडियमशिप का मैसेज है यहाँ पे, you have the natural ability to connect with departed loved ones. तो देखिए ये ये पास्ट मेमोरीज का कार्ड है और ये है मीडियमशिप का, यानी कि जो जा चुके हैं लोग उनसे कनेक्ट होने का। तो आप में से हो सकता है आपके आ, कुछ ना यहाँ पे ऐसा हो सकता है कि आपके जो एंसेस्टर्स हैं वो आपके साथ कनेक्ट होने की कोशिश कर रहे हों, आपको सपने में भी दिखाई दे रही हों, तो बिल्कुल आप कनेक्ट होइए, उनसे मैसेज लेने की कोशिश कीजिए, उन, उनको भी थैंक यू लिखिएगा आप कमेंट बॉक्स में। अगर वो अपीयर हैं, अगर वो आपसे कनेक्ट हो रही हैं, अगर आप उनकी किसी गलती से उनके ऊपर गुस्सा है तो उनको माफ़ कर दीजिए। अगर आप उनके साथ एक हैप्पी मोमेंट स्पेंड करते थे, एक हैप्पीनेस, हैप्पी बॉन्डिंग था आपका उनके साथ में, एक ना अच्छा रिलेशनशिप था आपका उनके साथ में, तो बिल्कुल आप उनको याद कीजिए, आप उनको थैंक यू बोलिए। आप आंखें बंद करके बैठ सकते हैं, उनको बोल सकते हैं कि आप उनसे जो भी कहना चाहते हैं आप उनको बोल सकते हैं, और आप जो भी सुनना चाहें उनसे सुन सकते हैं, लेकिन एक कनेक्शन बनाना होता है। तो बिल्कुल ये कह रहा है कार्ड कि आप में वो नेचुरल एबिलिटी है कि आप अपने डिपार्टेड लव्ड वन से कनेक्ट हो सकते हैं, यानी कि soul to soul, heart to heart connection तो होता ही है। तो बिल्कुल आप अपने जो भी आपकी पास्ट में लोग जा चुके हैं, अगर आप अपने पूर्वजों से, अपने एंसेस्टर से कनेक्ट होना चाहते हैं तो बिल्कुल वो आपका खुले हाथ से स्वागत कर रहे हैं। बिल्कुल कनेक्ट होइए, उनको अप्रिशिएट कीजिए, उनको थैंक यू बोलिए, क्योंकि आप तो उन्हीं की ब्लड लाइन में आते हैं, है ना, उन्हीं के आप संतान हैं। तो बिल्कुल उनको थैंक यू बोलिए और देखिएगा कि वो आपको क्या सबक सिखाना चाहते हैं या क्या सीख देना चाहते हैं। सबक सिखाने का मतलब यहाँ पे कोई गलत नहीं है, सबक सिखाने का मतलब यहाँ पे है कि वो कौन सी चीज़ से आपको लर्निंग लेसन एक्सपीरियंस लेने के लिए कह रहे हैं। बिल्कुल देखिएगा कि आपकी लाइफ का वो कौन सा हिस्सा है जिसमें आपको उनसे सीख लेने की नीड है। हो सकता है आपका कोई बिजनेस हो, हो सकता है आपका घर चलाने का कोई ऐसा तरीका हो सकता है मनी मैनेजमेंट करने का कोई तरीका। और जो मुझे बहुत स्ट्रांगली यहाँ पे फील हो रहा है कि आप में से कुछ लोगों को ना उनके बिहेवियर को देखने की नीड थी, यानी कि उनके उस व्यवहार को याद रखिए, उनके उस उन व्यवहारों को याद रखिए जो वो करते थे या वो जो सिखाते थे, जो कुछ भी वो अच्छा सिखाते थे, जो कुछ भी वो अच्छा बोलते थे। क्योंकि देखिए गलत चीज़ें सीखने के लिए तो हम बहुत जल्दी ओपन होते हैं और बहुत जल्दी सीख लेते हैं, लेकिन सही चीज़ें सीखने के लिए ना बहुत ना जोर लगाना पड़ता है। तो इसलिए ये कहना आसान है कि हमने तो बड़ों को देख के सीख लिया, नहीं, आपके बड़ों ने कोई अच्छा भी किया होगा। आप जो चीज़ देखना चूज़ करेंगे वही आप देखेंगे। तो अच्छा देखिए, अच्छा सीखिए और क्या वो आपको कहना चाहते हैं। बिल्कुल आप लोग जो लोग ये वीडियो देख रहे हैं तो बिल्कुल उनके जो गए हुए लोग हैं, डिपार्टेड लव्ड वंस हैं, वो बिल्कुल उनसे कनेक्ट होना चाहते हैं। बिल्कुल आप उनसे होइए, उनसे प्रेयर कीजिए, उनसे रिक्वेस्ट कीजिए, उनको थैंक यू बोलिए कि आप उनकी वजह से आप इस दुनिया में हैं। तो होप आपको ये रीडिंग समझ आई हो, पसंद आई हो। अपने स्पिरिट गाइड को, अपनी स्पिरिचुअल टीम को थैंक यू कहना ना भूलिएगा कमेंट बॉक्स में। आपका आने वाला समय बहुत बहुत शुभ हो। Thank you so very much. God bless you all.